नमस्कार कापिटल टेवी उतर प्रदेश देखरें आप मैं हूँ आपके साथ दिव्यासेंग। दिये है कि सभी नागरेकों के लिए धर्म समुदाय और छेत्र से परेशादी तलाग विरासत बच्चों को गोद लेने समित तमाम नीजी मामलों में एक साही कानून लागू हो सके लेकिन अब यू सी सी पर बयानवाजी तेज हो गई है वहीं अब इसके समर्थन में बेस्प देश में यूनिफर्म सिविल कोर्ट को लेकर सियासी पारा चड़ा हुआ है संभावना जताय जारी है कि केंद सरकार मौनसून सत्र के दौरान संसद में यूनिफर्म सिविल कोर्ट पेश कर सकती है इस पर विविन दलो की ओर से प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही है अब बियस्पी चिफ मायवती ने भी लखनाओ में बयान जारी कर इस पर पार्टी का पक्ष रख दिया है। की जा रही है। समविधान की धारा चवालिस में यूसिसी बनाने का प्रयास तो वर्णित है मगर इसे थोपने का नहीं। इसलिए इन सभी बातों को ध्यान में रख कर ही भाजपा को देश में यूसिसी को लागू करने के लिए कोई कदम उठाना चाहिए था। हमारी पाटी यूसिसी को लागू करने के खलाफ नहीं है बलकि भाजपा और इनकी सरकार द्वारा इसे देश में लागू करने के तरीके से सहमत नहीं है। जिसमें सर्वधर्म हिताय, सर्वधर्म सुखाय के नीती नहीं बलकि इसकी आड में इनकी संकर्ण स्वार्थ की राजनीती जादा देखनी को मल रही है। और नहीं कहा कि बीजेपी के लिए ये उचित नहीं है जबकि इससे उपर उचकर सब सरकार को इसे लागू करने चाहिए, इसमें कोई धार्मिक पक्षपात नहीं होना चाहिए। यदि बीजेपी सरकार ऐसा कुछ करती है तो हमारी पाटी इस मामले में सापारात्मक रोख अपनाएगी। ऐसा नहीं होता है तो हमारी पाटी इसका विरोध भी करेगी। लेकिन देश में जनहित में सही तो ये होगा कि इस समय सरकार को अती, महगाई, घरीबी, बेरोजकारी, सिक्षा और स्वास्त जेसे बनियादी जरुरतों के अधार से देशवासियों का दर्द पाटने में संसाधन और उर्जा लगाई जाए। तो देखा आपने के BSP चिप मायावति भी UCC के समर्थन में नजर आ रही है, हलाकि उनका कहना है कि इसे किसी पर थोपने की जरुरत नहीं है, बलकि सबकी सहमती से लागो करने की जरुरत है। देरे देरे बिपक्षे कई लोग इसका समर्थन करते नजर आ रहे हैं, तो कुछ लोग इसके एकदम विरोध में भी नजर आ रहे हैं।